ओके, अभी तक हमने जो छोड़ा था पिछले टाइम पे कि उस टाइगर को राजा तो नहीं मार पाया था, राजा तो चला गया था आदेश देकर के कि भैया इसको ले आओ, इसकी डेड बॉडी को, और इसको जरा जुलूस वुलूस के साथ लाओ, सौवां टाइगर मारा है मैंने। बाद में जो शिकारी रह गए थे वहाँ पर, उन्होंने पास में जाके देखा तो पता चला कि वो टाइगर तो मरा ही नहीं है। <laughs> लेकिन इस बारे में वो राज-, राजा को वो सूचना देना नहीं चाहते थे कि महाराज को अगर सूचना देंगे तो फिर ना महाराज नाराज हो जाएँगे, पता नहीं क्या कर दें। तो इसलिए उनमें एक शिकारी ने उसको, टाइगर को गोली मार दी, चलो मर गया। और उसके बाद उसको ले आए। कहाँ पे ले आए? शहर के अंदर, और वहाँ ले जाकर के उसको दफना दिया और उसके ऊपर एक समाधि बना दी साहब। चलो सौ टाइगर मर गए। राजा के हिसाब से तो सौ टाइगर मर गए, लेकिन ये आप और हम जानते हैं कि सौ टाइगर नहीं मरे, निन्यानवे ही मरे हैं अभी। अब सुनिए आगे climax. A few days later, the Maharaj, the Maharaja's son, the Maharaja's son's third birthday was celebrated. और कुछ दिनों के बाद ही महाराजा के बेटे के तीसरा जन्मदिन मनाया गया। Until then, the Maharaja had given his entire mind over to tiger hunting.
Sir,
हाँ बोलो।
page number.
Page number six, page number six, panorama. Until then, the Maharaja had given his entire mind over to tiger hunting. और अभी तक क्या किया था महाराज ने? अपना पूरा समय केवल टाइगर के शिकार पे ही लगाया था। मालूम है आपको, उसने कसम खाई थी कि मैं कोई भी काम नहीं करूँगा जब तक मैं सौ टाइगर नहीं मार दूँगा। तो अभी तक तो वो केवल टाइगर्स के शिकार में व्यस्त रहा। अब उसके बेटे का जन्मदिन आ गया है ना। तो अभी तक तो राजा ने क्या किया था कि अपना पूरा उसका ध्यान जो था वो केवल टाइगर्स के शिकार पे ही लगा रखा था उसने, और वो कोई काम नहीं कर रहा था। और अब आ गया उसके बेटे का बर्थडे, तीसरा birthday. So he had no time to spare for the crown prince. अभी तक तो उसको अपने क्राउन प्रिंस का मतलब जो युवराज था, जो राजकुमार था, उसको उसने कोई टाइम दिया ही नहीं, उसके पास टाइम था ही नहीं। But now the king turned his attention to the child. लेकिन अब राजा ने क्या किया, अपना पूरा ध्यान उस बच्चे की तरफ लगाया। He wished to give him some special gift on his birthday. वो उसके बर्थडे पर, उसके जन्मदिन पर कुछ स्पेशल गिफ्ट उसको देना चाहता था अपने बेटे को। तीसरा बर्थडे था उसका। तो उसने क्या किया, he went to the shopping centre in Pratibandhapuram and searched every shop.
वो प्रतिबंधपुरम के शॉपिंग सेंटर पे गया। हर दुकान को उसने देखा, उसके बेटे के लायक कोई चीज़ उसको मिल जाए। But couldn't find anything suitable लेकिन उसको अपने बेटे के लिए कोई भी उपयुक्त चीज़ नहीं मिली, कोई भी ऐसा गिफ्ट नहीं मिला। Finally he spotted a wooden tiger in a toy shop and decided it was the perfect gift. आखिर में उसने एक दुकान में गया तो वहाँ पर एक लकड़ी का टाइगर दिखा उसको। अच्छा सा टाइगर था। उसने लकड़ी का टाइगर देखा, उसने कहा, यार, ये जो टाइगर है, लकड़ी का बना हुआ, ये खिलौने की दुकान में देखा उसने, ये सही रहेगा मेरे बेटे के लिए। The wooden tiger cost only two annas. और वुडन टाइगर की कॉस्ट कितनी थी? दो आना।
Two.
दो आना का मतलब हो गया लगभग बारह पैसे। ठीक है? कितनी बहुत पुरानी बात है बेटा ये। उस समय चार आने चलते थे, पच्चीस पैसे, आठ आने, पचास पैसे। बहुत कीमत होती थी उस समय चार आने की, आठ आने की। किसी की जेब में पचास पैसे होते थे तो वो छोटी नहीं होता था, काफ़ी माना जाता था कि हाँ यार पचास पैसे हैं इसके पास। <coughs> तो दो आना उसकी कीमत थी एंड ए क्वार्टर, दो आना एंड ए क्वार्टर यानी कि सवा दो आना, सवा दो आना उसकी कीमत थी। But the shopkeeper knew that if he quote such at low price to the Maharaja he would be punished under the rules of the emergency. लेकिन दुकानदार जानता था कि राजा को अगर मैंने इतनी कम कीमत बताई तो राजा उसको सजा दे सकता है। अच्छा सवा दो आना, मैं चीज़ लूँगा उसकी कीमत इतनी कम होगी क्या? तो राजा उसको इमरजेंसी के नियमों में कोई सजा भी दे सकता था। सो he said, इसलिए उस दुकानदार ने कहा, your majesty, this is an extremely rare example of craftsmanship. दुकानदार बोला, महाराज ये एक कला का बहुत ही एक अच्छा वो है, शिल्प कला का एक अद्भुत नमूना है ये। मतलब ऐसी चीज़ें बहुत मुश्किल से मिलती हैं, है ना। Rarely, rare, rare example, rare example का मतलब दुर्लभ उदाहरण, क्राफ्ट्समैनशिप का मतलब शिल्प कला। कि महाराज ये तो जो टाइगर है, लकड़ी का टाइगर, ये तो शिल्प कला का एक बहुत ही उत्कृष्ट, बहुत ही यूनिक एक एग्जाम्पल है। A bargain of three hundred rupees. उसने कहा महाराज वैसे तो जो इसकी कीमत है क्या है, कितनी है? तीन सौ रुपए।
अब तीन सौ रुपए कीमत क्यों बताई उसने? कीमत कितनी थी उसकी? सवा दो आना। लेकिन कीमत उसने तीन सौ रुपए क्यों बताई? Because he had a fear in his mind that after listening to the low price of the wooden tiger the king might get angry and he could give him punishment. तो उसने कहा, महाराज, तीन सौ रुपए की कीमत है इसकी। Very good, let this be your offering to the crown prince on this birthday, on his birthday, said the king and took it away with him. तो राजा ने कहा, अच्छा, तीन सौ रुपए कीमत है, चलिए कोई बात नहीं। तो राजा ने पता है क्या कहा? अच्छा ठीक है, तो ये जो वुडन टाइगर है ये तुम्हारी तरफ से राजकुमार को गिफ्ट। समझ गए अब? यानी कि राजा ने उसको पैसे नहीं दिए। क्या कहा उस दुकानदार को कि राजकुमार के लिए तुम्हारी तरफ से गिफ्ट मान लो इसको, चलो। और वो उस टाइगर को लेकर के वहाँ से चला गया। क्लियर हो गया? On that day, on that day father and son played with the tiny little wooden tiger.
Yes sir.
और उस दिन दोनों पिता और पुत्र, यानी कि वो राजा और उसका बेटा, दोनों उस लकड़ी के टाइगर के साथ खेला उन्होंने। It had been carved by an unskilled carpenter. और इसको जो बनाया गया था ना, वो एक अकुशल कारीगर के द्वारा इसको तराशा गया था। लकड़ी की चीजें आपने देखी होंगी, कुछ चीजें तो ऐसी बनती है कि उनमें कुछ भी फिनिशिंग ऐसी आती है, रद्दा इतने अच्छे से चलाया जाता है कि कोई भी रेशा उसका बाहर नहीं दिखाई देता। और कुछ ऐसे अकुशल होते हैं तो वो जिसने बनाया था तो उसकी जो लकड़ी की जो तंतु होते हैं ना, समझ गया मेरी बात को,
Yes sir.
छोटे छोटे से जो रेशे होते हैं, मतलब खुरदुरा था वो, उसके ऊपर ठीक ढंग से रद्दा नहीं चलाया गया था। रंदा समझते हो ना, रंदा फेर फेर के उसको सतह को चिकना बना दिया जाता है और कोई भी फांस कोई भी ऐसी दिखाई नहीं देती उसमें से।
सर।
लेकिन वो चूँकि उसको इतने अच्छे ढंग से नहीं बनाया गया था तो उसमें से जो लकड़ी के जो तंतु होते हैं ना, जो रेशे होते हैं, जो फांस होती है, वो जगह जगह निकल रही थी। तो क्या हुआ, द सरफेस वाज रफ, उसका जो सरफेस था वो खुरदुरा था। Tiny slivers of wood stood up like quills of all over it. और उसके पूरे वुडन टाइगर के ऊपर छोटे छोटे से छोटे छोटे से जो तंतु होते हैं ना, जो रेशे होते हैं लकड़ी के, वो दिखाई दे रहे थे, निकल रहे थे। One of these slivers pierced the Maharaja's right hand. और पता है क्या हुआ, उन्हीं तंतुओं में से एक तंतु, एक फांस, एक लकड़ी का वो रेशा राजा के दाएँ हाथ में चुभ गया, लग गया। समझ में आ गई बात आपको? कई बार लग जाता है अपने भी, कोई लकड़ी की चीज में कोई निकल रहा होता है तो वो घुस जाता है हाथ के अंदर, ऐसे हो जाता है।
Yes sir.
He pulled it out with his left hand and continued to play with the prince. अब राजा ने उसको क्या किया? उसको निकाल दिया, तंतु को, निकल गया और फिर राजा अपने लड़के के साथ खेलता रहा। वो निकाल तो दिया उसने, लेकिन उसको कोई इंफेक्शन हो गया। The next day infection flared in the Maharaja's right hand और अगले दिन महाराजा के दाएँ हाथ में वो संक्रमण फैल गया उसका। In four days it developed into a suppurating sore which spread all over the arm. और पता है क्या हुआ? चार दिन के अंदर अंदर एक बड़ा सा घाव बन गया मवाद वाला, यानी कि पस पड़ गया उसके अंदर, और पूरी हाथ के ऊपर, पूरी भुजा के ऊपर फैल गया वो। समझ में आ गई बात आपको?
Yes sir.
Yes sir.
Three famous surgeons were brought in from Madras, और तीन बड़े बड़े प्रसिद्ध शल्य चिकित्सक बुलाए गए मद्रास से। After holding a consultation they decided to operate, और तीनों डॉक्टर्स ने आपस में विचार विमर्श किया क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए। तो उन्होंने सबने सोचा कि चलो ठीक है, राजा का ऑपरेशन कर देते हैं। The operation took place, operation कर दिया गया। The three surgeons who performed it came out of the theatre and announced, और तीनों जो सर्जन थे जिन्होंने ये ऑपरेशन किया था वो ऑपरेशन थिएटर से बाहर आए और उन्होंने आकर के घोषणा की, the operation was successful, operation सफल हो गया। The Maharaja is dead, और महाराजा की मृत्यु हो गई। In this manner the hundredth tiger took its final revenge upon the tiger king, और इस प्रकार से सौवें टाइगर ने राजा से अपना बदला ले ही लिया। क्लियर हो गया आपको?
Yes sir.
यानी कि उस ज्योतिषी की जो भविष्यवाणी थी वो बिल्कुल सच साबित हो गई। Clear?
Yes sir.
And now this is the end of the end of the lesson. Thank you very much.